अरे अरे क्या चल रहा है भाईयों कल को योगाटे की प्रेक्टिस सर सर इंटराशनल योगाटे मनाते क्यों है सर आईये जानते हैं 21st June एक बहुत ही special day होता है ये वो दिन है जब longest day होता है Northern Hemisphere में इसे summer solstice भी कहा जाता है जब seasons change होते हैं कई Indian scriptures में ये माना जाता है कि 21st June को ही शिव जी ने शब्त रिशियों को योग सिखाना शुरू किया था इसलिए शिव जी को आदी योगी या फर्स योगी भी कहा जाता है 11th December 2014 को इंडिया के जो permanent representative थे United Nations में अशोक मुकरजी जी ने एक draft position किया United Nations General Assembly में जिसमें उन्होंने प्रपोस किया कि 21st June को International Yoga Day की तरह मनाया जाए और दुनिया का पहला International Yoga Day मनाया गया 21st June 2015 को